Asalam o Alaikum, hi everyone, welcome back to my channel. It's me Anahita. I hope कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में मैं ये लुक क्रिएट करने वाली हूँ जो कि है मीनू से inspired from the drama serial Chupke Chupke. बहुत ही इजी स्टेप्स में मैंने इसे क्रिएट किया है और आप इसे ईद पे भी क्रिएट कर सकते हो अपने किसी भी ड्रेस के साथ। सो, चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं अपने फेस को मॉइस्चराइज़ करूँगी और मॉइस्चराइजिंग के लिए मैं निविया की ये मॉइस्चराइजिंग क्रीम यूज़ करूँगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त क्रीम है, आप इसे विंटर्स में भी यूज़ कर सकते हो। फेस को बिल्कुल भी ऑयली किए बगैर ही ये मॉइस्चराइज़ कर देती है। और आजकल मेरी स्किन एक्स्ट्रा ड्राई हो गई है तो इसलिए मैं इसे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अप्लाई करूँगी ताकि अच्छे से ये मॉइस्चराइज़ हो जाए। बाद में ब्यूटीफाई बाय आमना का ये प्राइमर यूज़ करूँगी और बिल्कुल इतनी सी क्वांटिटी मैंने ली है, ये पूरे फेस के लिए है यहाँ पे, और इससे कम क्वांटिटी मैं अपने हाफ फेस पे अप्लाई करूँगी। इससे हमारे ओपन पोर्स फिल हो जाएंगे और एक स्मूथ कैनवस मिलेगा हमें बेस बनाने के लिए। इसके बाद मैं फिटमी का ये आइवरी शेड अप्लाई करूँगी अपने फेस पर। ये foundation medium to light coverage देता है। इसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करके लूज़ पाउडर अप्लाई कर दूँगी, अपने बेस को सेट कर लूँगी। और इसके बाद हम आईब्रोज़ को फिल करेंगे। एक ग्लैम गर्ल का ये मैं आईब्रो पैलेट ले रही हूँ, इसमें ये ब्राउन और ब्लैक शेड है, इन दोनों को मैं मिक्स करके अपने आईब्रोज़ पे अप्लाई करूँगी। ayeza khan की इस लुक में बहुत ही नेचुरल आईब्रो दिए गए हैं और उनकी और मेरी शेप में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, लेकिन मैं सिर्फ वहाँ वहाँ पे अप्लाई करूँगी जहाँ पे मुझे ज़रूरत है। बिल्कुल नेचुरल रखूँगी मैं अपने आईब्रोज़ को। फिल करने के बाद मैं स्पूली से इन्हें ब्लेंड कर लूँगी, सेट कर लूँगी अपने आईब्रोज़ को। इसके बाद मैं एले गर्ल का कंसीलर लूँगी और अपने आईब्रोज़ को शेप दे लूँगी और इसी से मैं अपनी आईलिड को भी कवर करूँगी, अपने डार्क सर्कल को भी कवर कर लूँगी। आप चाहो तो ब्रश से भी सेट कर सकते हो, ब्यूटी ब्लेंडर से भी सेट कर सकते हो। जो स्टेप आपको इजी लगे आप उस स्टेप से इसे ब्लेंड कर सकते हो। लाजमी नहीं है कि मैं अगर मैं ब्रश से कर रही हूँ तो आप भी ब्रश से करो।
Stay high for the most of time. Meet
concealer apply करने के बाद मैं अपने फेस पे कम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करूँगी। मैंने ब्रश से ही अप्लाई किया है, आप चाहो तो ब्यूटी ब्लेंडर से भी अप्लाई कर सकते हो। अब हमारी आई रेडी है eye makeup के लिए। और eye makeup के लिए सबसे पहले मैं ये लाइट पीची सा शेड लूँगी और इसे मैं अपने आउटर क्रीज पे अप्लाई करूँगी एज अ ट्रांजिशन शेड। और इस स्मॉल ब्रश की हेल्प से मैं शेड को थोड़ा थोड़ा उठाते हुए ब्लेंड कर लूँगी अपने क्रीज एरिया पे। ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। इस लुक को मैंने थ्री स्टेप्स में कंप्लीट किया है। इसके बाद मैं क्लीन ब्रश लूँगी और इससे मैं कलर को ब्लेंड कर दूँगी अच्छी तरह से। सिर्फ आई में डेप्थ देने के लिए ये कलर मैंने अप्लाई किया है। और इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में मैं लूँगी ये एट्यूड की आई शेडो पैलेट, इसमें से मैं ये कलर लूँगी और ग्लैमरस फेस के पैलेट में से मैं ये पिंक कलर लूँगी। इन दोनों कलर्स को मैं की मैं मिक्सिंग करूँगी और इसे मैं अपनी आई लिड पे अप्लाई करूँगी। यहाँ पे मैं इसे एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अप्लाई कर रही हूँ। अगर हम फिंगर से अप्लाई करें तो एक हैवी पिगमेंटेशन आएगी, लेकिन मुझे नेचुरल लुक में रहना है तो इसलिए मैं इसे ब्रश से अप्लाई करूँगी और एक क्लीन ब्रश से मैं इसे भी ब्लेंड कर लूँगी।
a stranger, jump right in your car.
Waking up on your sofa.
उसके बाद मैं ग्लैमरस फेस की पैलेट में से ये मेटेलिक शेड लूँगी और इसे मैं ब्रो बोन को हाईलाइट करूँगी और इसे भी मैं फिंगर से ब्लेंड कर दूँगी ताकि दोनों शेड्स में कोई हार्श लाइन ना रहे, ब्लेंडिंग लगे दोनों कलर्स। और नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी smudge eyeliner और इसके लिए मैं ग्लैमरस फेस की शेड में से ये ब्लैक शेड ले रही हूँ और इसे मैं एक एंगल ब्रश की हेल्प से थोड़ा थोड़ा शेड को उठाते हुए एक लाइन ड्रा करूँगी और इसे फिर मैं ब्लेंड कर दूँगी। पहले ब्रश से ब्लेंड करूँगी और इसके बाद मैं कॉटन बड की हेल्प से ब्लेंड कर दूँगी। इसकी भी हार्श लाइन को रिमूव करूँगी। एक छोटा सा मैं विंग लाइनर अप्लाई करूँगी, एज you can see कुछ इस तरह से। ayeza khan की लुक में बिल्कुल लाइट सा लाइनर लग रहा था और इसीलिए मैंने ऐसा इसे अप्लाई किया है। यहाँ पे मैंने मेबेलिन का कोलोसल काजल लिया है और इसे मैं अपनी अपर वाटर लाइन पे अप्लाई करूँगी। और इसके बाद मैंने क्रायोलान की बेस ली है और इसे भी मैं अपनी वाटर लाइन पे अप्लाई करूँगी। और मेबेलिन का ही मैंने मस्कारा यहाँ पे लिया है जिसे मैं अपनी लोअर लैशेज़ पे अप्लाई करूँगी। अपर लैशेज़ पे मैंने अप्लाई नहीं किया, सिर्फ मैंने लैशेज़ ही अप्लाई की हैं। और इसके बाद मैं ग्लैमरस फेस की पैलेट में से ये पीच कलर लूँगी जिसे मैंने अपनी आईज़ पे अप्लाई किया था। इसे ही मैं एज अ ब्लोशन अपने चीक्स पे अप्लाई करूँगी। और जो मैंने ब्रो बोन पे हाइलाइटर यूज़ किया है और इनर कॉर्नर पे हाइलाइटर यूज़ किया है, सेम उसे ही मैं इस फ्लफी ब्रश की हेल्प से अपने चीक्स बोन पे अप्लाई करूँगी as a highlighter. So this is a final look जो कि इंस्पायर्ड बाय मीनो से from the drama serial Chupke Chupke. I hope कि मेरी ये छोटी सी कोशिश आपको पसंद आएगी और मेरे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा फॉर मोर latest video के लिए, मोर लुक्स के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। Take care.